हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Israfil study में। आज हम लोग कक्षा 10 गणित में समांतर श्रेणी के इस चार क्वेश्चन को शानदार कॉन्सेप्ट से हल करना सीखेंगे। इस प्रकार के सवाल Class 10 के बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है, इसीलिए इसे अच्छे तरीके से समझिएगा। तो पहला क्वेश्चन है दोस्तों समांतर श्रेणी का एपी दो सात बारह डॉट डॉट का दसवां पद ज्ञात कीजिए। तो पहले वाले क्वेश्चन में दोस्तों हमें यहाँ पर एक एपी दिया है, यानी समांतर श्रेणी दिया है, और हमें इसमें से दसवां पद ज्ञात करना है। तो यहाँ पर एपी में संख्या दिया है दो सात बारह, तो हमें दसवां पद निकालना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, देखिए इसका हल। हमें यहाँ समांतर श्रेणी में संख्या दिया है दो सात बारह। तो दोस्तों समांतर श्रेणी में ये जो पहला पद है ना, इसे हम ए से सूचित करते हैं। तो ए बराबर यहाँ से मान निकल कर आ गया दो, ठीक है। ए का मतलब होता है प्रथम पद। अब हम डी का मान निकालेंगे। डी का मतलब होता है सार्व अंतर। तो डी निकालने के लिए फार्मूला होता है A two minus A one. A two का मतलब दूसरा पद और ए वन का मतलब होता है प्रथम पद, यानी पहला पद। तो यहाँ पर हम वैल्यू रख लेते हैं। ए टू का मतलब दूसरा पद, तो इसमें दूसरा पद है सात, तो लिखेंगे सात, फिर माइनस ए वन यानी पहला पद है दो, तो सात में से हम दो घटाएंगे, कितना होगा, पाँच होगा। तो यहाँ पर ए का मान हो गया दो और डी का मान हो गया पाँच, और हमें क्वेश्चन में दिया है एन बराबर दस, ठीक है। दसवां पद का मान निकालना है तो एन का मान हो जाएगा दस। चलिए अब हम दसवां पद का मान निकालते हैं बेहतरीन तरीका से। तो इसके लिए दोस्तों हम एक फार्मूला का प्रयोग करेंगे। फार्मूला होता है ए एन बराबर A plus N minus one into D, ठीक है। ये होता है फार्मूला समांतर श्रेणी का। हम इसी फार्मूला का प्रयोग कर कर इस चारों क्वेश्चन को हल करेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे ए एन, तो एन की जो दोस्तों मान कितना है दस, तो लिखेंगे दस, ठीक है।
दसवां पद का मान निकालना है तो यहाँ पर ये दस एन का मान है, फिर बराबर में ए, ए का मतलब होता है प्रथम पद जो कि क्या है दो, तो लिखेंगे दो, फिर प्लस एन माइनस वन, तो एन का मान है दस तो लिखेंगे दस, फिर माइनस वन है तो वन और इंटू में डी, तो यहाँ पर डी का मान है पाँच तो लिखेंगे पाँच। चलिए अब इसे सरल करेंगे, तो लिखेंगे दो प्लस घटाएंगे दस में से एक घटाएंगे नौ, फिर गुने में पाँच। तो यहाँ देखिए दो प्लस नौ गुने पाँच है तो पहले गुना करेंगे फिर जोड़ेंगे, तो लिखेंगे दो प्लस नौ में पाँच से गुना करेंगे, नौ पंचे पैंतालीस, दो जोड़ देंगे पैंतालीस में तो ये होगा सैंतालीस। तो ये होगा दोस्तों हमारा आंसर, दसवां पद का मान होगा सैंतालीस। ठीक है, तो इस प्रकार हम क्वेश्चन नंबर एक को हल करेंगे। अब क्वेश्चन नंबर दो देखिए, क्वेश्चन है ए पी तीन आठ तेरह अठारह डॉट डॉट का कौन सा पद अठहत्तर है। तो इस क्वेश्चन में हमें अंतिम पद अठहत्तर दिया है और हमें एन का मान निकालना है। तो सबसे पहले हमें जो जो दिया है उसे लिख लेते हैं हल में। तो यहाँ से सबसे पहले हम ए का मान निकालेंगे। ए का मतलब होता है प्रथम पद जो कि क्या है तीन है, तो लिखेंगे तीन। अब डी यानी सार्व अंतर का मान निकालेंगे जो कि होता है A two minus A one. ठीक है, तो ए टू का मान होगा दूसरा यानी आठ, फिर माइनस प्रथम पद जो कि तीन है तो लिखेंगे तीन, आठ में से तीन घटाएंगे तो पाँच, तो डी का मान हो गया पाँच। और हमें यहाँ पर अंतिम पद भी दिया है, तो अंतिम पद को हम ए एन से सूचित करते हैं, तो ए एन बराबर होगा अठहत्तर और हमें मान निकालना है एन का। तो इसके लिए भी हम फार्मूला का प्रयोग करेंगे। फार्मूला होता है दोस्तों ए एन बराबर A plus N minus one into में डी। तो यहाँ पर देखिए ए एन है, तो ए एन का मान हमें दिया है कितना है अठहत्तर, तो लिखेंगे अठहत्तर, फिर बराबर में ए, ए का मान है तीन, लिखेंगे तीन प्लस एन माइनस वन। तो हमें यहाँ पर एन का मान निकालना है, तो एन माइनस वन को हम ज्यों का त्यों लिखेंगे, गुने में डी, डी का मान है पाँच तो लिखेंगे पाँच। अब देखिए क्या करेंगे, लिखेंगे अठहत्तर बराबर के इस तरफ प्लस तीन है ना, तो हम बराबर के इस तरफ भेज देंगे तो माइनस तीन होगा, फिर बराबर के इस तरफ हो जाएगा एन माइनस वन इंटू पाँच। अब घटाएंगे तो अठहत्तर में से तीन घटाएंगे पचहत्तर, बराबर में एन माइनस वन गुने पाँच। यहाँ पर देखिए पाँच गुना में है तो पाँच से हम पचहत्तर को काट सकते हैं पंद्रह बार में, पंद्रह पंचे पचहत्तर होता है। तो यहाँ पर अब क्या होगा, पंद्रह बराबर एन माइनस वन। तो अब एन बराबर क्या होगा, माइनस एक को बराबर के इस तरफ पक्षांतर करेंगे तो पंद्रह प्लस एक होगा, माइनस का एक इधर जाएगा तो प्लस का एक हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से अब एन बराबर क्या होगा, पंद्रह प्लस एक सोलह, ठीक है। तो सोलहवां पद का मान अठहत्तर होगा, ठीक है। तो एन का मान आ गया सोलह। इस प्रकार हम इसे हल करेंगे। अब क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, क्वेश्चन है रिक्त स्थानों को भरिए। तो यहाँ पर देखिए हमें दो दो बॉक्स दिया है, ऊपर वाले बॉक्स में A D N A N है और नीचे वाले बॉक्स में माइनस अठारह डॉट डॉट है, यानी खाली है, फिर दस है, फिर जीरो है। मतलब कि ए का मान हमें माइनस अठारह दिया है, डी का मान हमें कुछ नहीं दिया है, यानी हमें डी का मान निकालना है। यहाँ पर ये जो डॉट डॉट है ना, इसी पर हमें मान भरना है। और यहाँ पर एन का मान दिया है दस और ए एन का मान दिया है जीरो। तो लिख लेते हैं हल में हमें दिया क्या है, तो हमें ए बराबर दिया है माइनस अठारह, तो लिखेंगे माइनस अठारह। उसके बाद डी का मान हमें निकालना है, डी का मान नहीं दिया है तो इसी का मान हमें निकालना है। और एन बराबर हमें दिया है दस, तो लिखेंगे दस। और ए एन बराबर हमें दिया है जीरो। तो चलिए फार्मूला बैठा लेते हैं। फार्मूला होता है ए एन बराबर A plus N minus one into D. तो ए एन का मान हमें दिया है जीरो, तो लिखेंगे जीरो बराबर ए, ए का मान है माइनस अठारह, तो लिखेंगे माइनस अठारह, फिर प्लस एन माइनस वन। तो एन का मान हमें दिया है दस, तो लिखेंगे यहाँ पर दस, फिर माइनस में वन इंटू में डी कितना है, डी हमें निकालना है। तो चलिए यहाँ पर डी को हम जो का त्यों लिखेंगे। तो यहाँ पर देखिए माइनस अठारह को बराबर के इस तरफ लाएंगे तो प्लस का अठारह होगा, फिर बराबर के इस तरफ दस में से एक घटाएंगे नौ और गुने में डी है तो डी लिखेंगे। नौ से हम अठारह को काट सकते हैं, नौ दूना अठारह यानी दो होगा। तो यहाँ से दोस्तों दो बराबर डी, यानी डी का मान दो होगा। तो ये है हमारा आंसर, ठीक है। तो यहाँ पर जो खाली है डी के नीचे में, यहाँ पर क्या होगा मान दो। इस प्रकार हम इसे हल करेंगे। अब क्वेश्चन नंबर चार देखिए, क्वेश्चन में हमें दिया है बॉक्स, फिर तेरह, फिर बॉक्स है, फिर तीन। तो रिक्त स्थानों के पदों ज्ञात करें यदि समांतर श्रेणी में है। यानी दोस्तों ये हमारा समांतर श्रेणी में है और यहाँ पर ये जो दो खाली बॉक्स है इसमें हम संख्या भरना है। तो कैसे हल करेंगे, तो देखिए हल बहुत सिंपल है, आपको कॉन्सेप्ट समझना है। तो दोस्तों हम समांतर श्रेणी में पदों को A one, A two, A three, A four से सूचित करते हैं। तो यहाँ पर हमें ए वन और ए थ्री का मान नहीं दिया है, लेकिन हमें ए टू और ए फोर का मान दिया है। तो यहाँ पर पहले हम लिखेंगे कि ए वन, इस, इसको हम लिख लेते हैं इस प्रकार, ए वन फिर क्या है तेरह, फिर ये हो जाएगा ए थ्री और ए फोर का मान है तीन, ठीक है। A one, A two, A three, A four. तो यहाँ पर हमें चूँकि ए टू तेरह किसका मान है, ए टू का मान, यानी दूसरा पद है जो कि क्या है तेरह। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए दोस्तों, ए टू है ना, तो ए टू का फार्मूला क्या होता है, ए टू का फार्मूला होता है ए प्लस डी और बराबर में तेरह है तो तेरह लिखेंगे। ए प्लस डी बराबर तेरह है ना, तो इसे हम समीकरण एक मानेंगे। अब यहाँ पर ध्यान देने वाला बात है कि यहाँ पर ए टू का फार्मूला ए प्लस डी कैसे हुआ। यहाँ पर देखिए ए एन बराबर फार्मूला होता है A plus N minus one into D, ठीक है। तो यहाँ पर हमें ए टू का मान दिया है, तो टू जो है वो एन की जगह आ जाएगा, एन की जगह हमारा टू आ जाएगा, तो ए प्लस एन की जगह टू माइनस वन इंटू में डी। तो जब हम इसे सरल करेंगे तो क्या होगा, ए प्लस दो में से एक घटाएंगे एक और गुने डी करेंगे तो क्या होगा, डी होगा। तो यहाँ से क्या हो गया, ए टू बराबर ए प्लस डी, तो इसीलिए ए टू का फार्मूला क्या होगा, ए प्लस डी बराबर तेरह। तो हमने समीकरण एक मान लिया। अब देखिए हमें क्या दिया है, चौथा पद यानी ए फोर बराबर हमें तीन दिया है। तो अब ए फोर का फार्मूला क्या होगा, A plus three D, N का मान चार होगा, चार में से एक घटाएंगे तो तीन होगा, फिर गुने में D, A plus three D चार ए का फार्मूला होता है, फिर बराबर में तीन है तो तीन लिखेंगे और इसे हम समीकरण दो मानेंगे। अब देखिए ये समीकरण के रूप में आ गया, तो यहाँ से इसे हम हल कर कर ए और डी का मान निकालेंगे। तो यहाँ पर हम दोस्तों समीकरण एक में से समीकरण दो को घटाएंगे, तो लिख लेते हैं समीकरण एक माइनस समीकरण दो करने पर, समीकरण दो करने पर आपको इसी प्रकार बोर्ड एग्जाम में लिखना है ताकि पूरा नंबर मिल सके। तो समीकरण एक है ए प्लस डी बराबर तेरह और समीकरण दो है ए प्लस थ्री डी बराबर थ्री। तो इसे हम घटाएंगे, तो घटाएंगे तो चिन्ह परिवर्तन होगा, प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, तो सभी प्लस है इसलिए माइनस चिन्ह हो गया। तो यहाँ पे देखिए ए से ए कट जाएगा, एक डी माइनस तीन डी है तो प्लस माइनस माइनस होता है, तीन डी में से एक डी घटाएंगे तो दो डी होगा, माइनस तीन बड़ा है इसीलिए माइनस चिन्ह होगा। फिर देखिए तेरह में से तीन घटाएंगे तो दस होगा, दो से हम दस को काट सकते हैं पाँच बार में, तो यहाँ से दोस्तों डी बराबर क्या होगा पाँच, और ये माइनस इधर चला जाएगा तो माइनस पाँच होगा, यानी डी का मान माइनस पाँच होगा। तो डी का मान निकल गया। अब हम ए का मान निकालेंगे, तो इसके लिए क्या करेंगे, डी का मान समीकरण एक में रखेंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे समीकरण एक से, समीकरण एक है ए प्लस डी बराबर तेरह, तो लिखेंगे ए, डी का मान क्या है माइनस पाँच, तो लिखेंगे माइनस पाँच, फिर बराबर में तेरह। तो ए बराबर दोस्तों क्या होगा तेरह, माइनस पाँच बराबर के इस तरफ जाएगा तो प्लस पाँच होगा, तो ए बराबर होगा तेरह प्लस पाँच अठारह। तो ए का मान निकल कर आ गया अठारह और डी का मान निकल कर आ गया माइनस पाँच। तो दोस्तों ए जो है वो हमारा प्रथम पद है, तो ए का मान कितना है अठारह, तो इस बॉक्स में होगा संख्या हमारा अठारह। अब हमें इसका मान निकालना है जो कि क्या है ए थ्री। ए थ्री का फॉर्मूला होता है ए प्लस टू डी, तो ए का मान है अठारह, फिर प्लस दो गुने डी का मान होता है, डी का मान है माइनस पाँच, तो लिखेंगे माइनस पाँच, तो क्या होगा अठारह, माइनस पाँच में दो से गुना करेंगे तो माइनस दस होगा, अठारह में से दस घटाएंगे तो आठ, तो ए थ्री का मान निकल कर आ गया आठ। तो इस बॉक्स में दोस्तों संख्या होगा आठ। तो इस प्रकार हम इस चारों समांतर श्रेणी के सवाल को हल करेंगे बेहतरीन तरीका से। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।